नमस्कार, ये पीबीएनएस की हिंदी सेवा है और आप सुन रहे हैं टुडे एन आई ऑन। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह देहरादून छावनी के जसवंत मैदान में सशस्त्र सेना भूतपूर्व सैनिक रैली को संबोधित करने के साथ सातवें सशस्त्र सेना भूतपूर्व सैनिक दिवस समारोह की अध्यक्षता करेंगे। रक्षा मंत्री देहरादून से नीती घाटी में स्थित गमशाली तक एक कार अभियान को हरी झंडी दिखाकर भारतीय सेना और सीएलएडब्ल्यू ग्लोब की संयुक्त साहसिक खेल पहल सोल ऑफ स्टील एल्पाइन चैलेंज का भी शुभारंभ करेंगे। इसके अलावा रक्षा मंत्री सशस्त्र बलों के सर्वोच्च बलिदान एवं उनकी समर्पित सेवा को श्रद्धांजलि देने के लिए उत्तराखंड युद्ध स्मारक ट्रस्ट द्वारा विकसित शौर्य स्थल को समर्पित करेंगे, जिसने सर्वसम्मति से भूतपूर्व सैनिक दिवस पर सशस्त्र बलों को अपना नियंत्रण भारतीय सेना को सौंपने का फैसला किया। सातवां सशस्त्र सेना भूतपूर्व सैनिक दिवस देश भर के नौ स्थानों अर्थात झुंझुनू, जालंधर, पानागढ़, नई दिल्ली, देहरादून, चेन्नई, चंडीगढ़, भुवनेश्वर और मुंबई में तीन सेवा मुख्यालयों द्वारा मनाया जाएगा। 14 से 28 जनवरी के बीच राष्ट्रपति भवन नई दिल्ली में चेंज ऑफ गार्ड समारोह नहीं होगा। गुजरात सरकार 14 से 31 जनवरी को पशु कल्याण पखवाड़े के रूप में मनाएगी। आरएसएस सरसंघ चालक मोहन भागवत तीन दिवसीय दौरे पर राउरकेला में सरस्वती विद्या मंदिर के सदस्यों से मिलेंगे, जो कि संगठन द्वारा संचालित संस्थान है। हैदराबाद पुलिस संक्रांति उत्सव के दौरान सड़कों और पूजा स्थलों के अंदर और आसपास पतंगबाजी पर प्रतिबंध लगाएगी। हरियाणा के पानीपत में दो सौ इकसठवें मराठा शौर्य दिवस में मराठा समुदाय के सैकड़ों युवा भाग लेंगे। पुरुष hockey world cup 2023 group stage New Zealand और चिली के बीच राउरकेला में दोपहर एक बजे भिड़ंत होगी। वहीं नीदरलैंड और मलेशिया के बीच भी राउरकेला में ही दोपहर तीन बजे मुकाबला होगा। इसके अलावा बेल्जियम और कोरिया के बीच भुवनेश्वर में शाम पांच बजे तो जर्मनी और जापान के बीच भुवनेश्वर में ही शाम सात बजे मुकाबला होगा। देश और दुनिया की सभी बड़ी खबरों के लिए जुड़िए प्रसार भारती न्यूज सर्विस से। धन्यवाद।